आज मैं आपको panir masala बनाने की रेसिपी बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले आप 200 gram panir लें। पनीर को छोटे छोटे पीस में काट लें। फिर कढ़ाई में तेल गरम करके उस तेल में पनीर को तल लें। आप तब तक उसे तलें जब तक उसमें रंग ना आ जाए। और फिर एक कटोरी में ठंडा पानी लें। फिर उस पानी में तले हुए पनीर को डाल दें। फिर कुछ मिनटों के बाद उसे पानी से निकाल लें। इसमें, इससे पनीर खाने में अच्छे लगेंगे और टेस्ट भी बढ़ेगा। फिर मसाला पीस लें। मसाला में आप दो प्याज, एक छोटा लहसुन, दो मिर्च, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप ज़्यादा मिर्च भी डाल सकते हैं। और गरम मसाला, आप इसमें panir masala भी डाल सकते हैं। एक चम्मच जीरा, एक चम्मच मिक्स मसाला, एक चम्मच हल्दी और आवश्यक, आवश्यकता अनुसार नमक और दो टमाटर पीस लें। अब आप कढ़ाई में तेल गरम करें। तेल आप आवश्यकता अनुसार लें और फिर सभी मसालों को डाल लें और इसमें अच्छी तरह से भूनें। आप मसालों में एक टमाटर भी डाल लें और तब तक भूनें जब तक वे हल्के रंग लाल ना हो जाए। हल्के लाल हो जाने के बाद उसमें हम किसान का टमाटो केचप डालेंगे और उसे भूनते रहेंगे। अगर आपके पास टमाटो केचप नहीं है तो उसकी स्थान पर चीनी डाल दें, पर मैंने इसमें दोनों डाला है जिससे panir masala बहुत ही टेस्टी बनेगा और रोटी के साथ खाने में बहुत अच्छा लगेगा। फिर अगर आप को मीठा पसंद नहीं है तो केवल टमाटो केचप ही डालें। फिर उसमें ग्रेवी के लिए एक कटोरी दूध लें और उस दूध को थोड़ा थोड़ा करके मसालों में डालें। आध, आधे लीटर दूध डालें। ज, जब आप दूध डालें तो मसालों को साथ में चलाते रहें। आप अच्छी तरह से मसालों में दूध को मिलाएँ। मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी, पर अगर आपको, आप पानी डालना चाहते हैं तो थोड़ा पानी डाल सकते हैं। अब हम इसे थोड़ी देर के लिए पकने देंगे, तब तक जब तक कि उसमें ग्रेवी से बुलबुले ना आ जाए। बुलबुले आने पर हम जो पनीर रखा है उसे डालेंगे और उसे अच्छी तरह से में चलाएँ, चलाते रहेंगे जब तक ग्रेवी गाढ़ा ना हो जाए, ना हो जाए। इस तरह से panir masala तैयार है।
पर अगर आपको ग्रेवी गाढ़ा पसंद नहीं है तो आप इसे पतला ही रखिए और इसे ज़रूर बनाइए घर में। कुछ ही मिनटों का काम है, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा और आपका panir masala भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो घर में इसे ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये बहुत ही आसान रेसिपी है। इससे ज़्यादा आसान रेसिपी आपको कहीं नहीं मिलेगा। इस तरह से आपका panir masala तैयार है और इसे होटलों की तरह ही आप इसमें, आप इसे रोटी के साथ ही खा सकते हैं या तंदूरी रोटी बना के खा सकते हैं। ये आपको खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। यह बहुत ही आसान रेसिपी है और घर में ही नहीं, बाहर भी आप इसे ले जा के खा सकते हैं। ये आप, जो आप इस खिलाएँगे इसे, जो कि जिस किसी को भी उसे बहुत अच्छा लगेगा ये रेसिपी, तो घर में इसे ज़रूर ट्राई करें। ये रहा हमारा panir masala recipe.